आज हम बनाएंगे एक Burmese dish जिसका नाम है खाउस्वे एक पैन को गरम करेंगे इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा ओयल इसमें जाएगा बेलीफ थोड़ा सा ब्लाक पेपर जीरा इसे अब हमें लाइटली सौटे करना है जीरा भुन गया है इसमें जाएगा अनियन चॉप्ट गालिक साथ में डालेंगे फ्रेशली चॉप्ट जिंजर और थोड़ी सी ग्रीन चिली गिविट अनियन गालिक जिंजर को ब्राउन नहीं करना एक से दो मिनिट के लिए से लाइटली बस पकाना है यह है टर्मरिक अब इसमें डालेंगे मद्रास करी पावडर इसक बेशन इस करी को थिकने सेता है साथी साथ एक अच्छा अच्छा फ्लेवर भी नव जस्टो इस इस इसके इंदर जाएगा थोड़ा सा देही इसमें अब हम मन पसंद सबजियां डाल सकते हैं I have carrots, mushrooms and broccoli इसमें डालें तोड़ा साथ इसके अंदर जाएगा अच्छा उड़ा साथ इसके अंदर जाएगा अच्छा वाटर इसके अदर जाएगा अच्छा डालेंगा नहीं करना we need a crunch in them so isse halka sa pakana hai wow that curry powder flavor is just coming out so beautifully this stage pe am डालें इसमें coconut milk lots of coconut milk look at that nice silken coconut curry इसको एक बॉल देना है and that's it हमारी करी तयार है खाउसे को खाया जाता है नूदल के साथ so it's almost like a soupy consistency ये रह हमारा soup हमारी पास ये बॉल नूदल है इसे हम एक फोक पे इस तरीके से रोल कर लेंगे this is only for presentation purpose it looks much more neater roll it up and then just place it in the center again just इसके उपर हमें इस तरीके से लपीटना है ये है हमारी खाउसे और ये है हमारे accompaniments इसके उपर में थोड़ा साच चिली फ्लेक्स थोड़ा से रोस्ते पीनॉट्स थोड़ा सी चौपत स्प्रिं न्यन थोड़ा साब गाले चर्लिक्स फोड़ा से ब्राउन डिनियम्स फिनली गानिश इट विट पर कुरियंदर स्प्रीग हमारी खावस्वे अलोग विट अपरिमेंट दन